नेक्स्ट कॉलर हैं दिल्ली से सुनैना जी, स्वागत है आपका।
हाँ शैलजा जी, बहुत प्यार भरी नमस्ते आपको। भाई साहब, भाई साहब आपको मेरी बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ प्यार भरी नमस्ते।
नमस्कार मैम।
जय हिंद, स्वागत सुनैना जी, स्वागत है।
और और आप जो इतने सारे अच्छे अच्छे नुस्खे बता रहे हैं और साथ में नुस्खों के साथ दुआ भी देते हैं, उससे तो पचास परसेंट रोगी ठीक हो जाता है और बाकी जो पचास परसेंट बचता है वो आपके नुस्खों से ठीक हो जाता है। It means आप हंड्रेड परसेंट रोगी को ठीक कर देते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs>
जरा नवाजी
Thank you ma'am.
अच्छा, अब मेरे दो प्रश्न हैं भाई साहब।
जी,
पहला प्रश्न तो ये है कि मेरे बेटे को ना हल्का सा, एक तो हर वक्त कंप्यूटर पे काम है, लैपटॉप पे काम है, उससे उसकी आंख में थोड़ा सा मोतिया आ गया है हल्का सा, तो उसके लिए इलाज बताएं, कोई घरेलू नुस्खा जो भी आपको अच्छा समझे वो बताएं।
हम्म हम्म हम्म
और दूसरा, मेरे बहन की बहू के बच्चा नहीं होता, उसने एक बार कंसीव किया था पाँच छः छः साल पहले, तो वो हो गया, होने के बाद वो एक दिन बाद एक्सपायर हो गया।
हम्म
उसके उसके बाद उसने कंसीव नहीं किया।
उनकी उम्र बता दीजिए।
उनकी उम्र है, बहू की उम्र है बत्तीस साल,
और बेटे की?
बेटे की चार साल, उससे तीन चार साल बड़ी है बस।
ठीक है जी।
देखिए, बहुत कदरदान हैं आप, दरअसल आप बहुत कदरदान हैं। और दुआ जो है वो, अगर कोई दवा खाए तो दुआ भी भगवान से मांगनी चाहिए। और तमाम वैद्यों को और हकीमों को अपने मरीज़ों के लिए दुआ भी ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि कोई भी इतना बड़ा नहीं है जो भगवान से बड़ा हो। सब भगवान के सामने मामूली हैं। और शायद यही फ़र्क हो कि मैं दवाइयाँ या नुस्खे बताता हूँ, उसके साथ मरीज़ों के लिए दुआ भी करता हूँ और ज़्यादातर करता हूँ, तो हो सकता है इसलिए ये नुस्खे काम करते हों। कंसीव नहीं कर पाए और कोशिश करते हैं। बच्ची जो है उसको कहिए कि गोंद चिलगोज़ा आता है एक, गोंद चिलगोज़ा असली लें। जो भी मैं दवा बताऊं उसको असली लेना बहुत ज़रूरी है। और बस एक चुटकी गोंद चिलगोज़ा, काफ़ी तेज़ होता है, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते। और एक चम्मच इसबगोल की भूसी आप ज़रूर जानती होंगी, इसबगोल की भूसी, भूसी इसबगोल, सत इसबगोल, ये तीन नाम से इसे ये प्रचलित है और हर मेडिकल स्टोर पर मिलती है। तो एक चम्मच इसबगोल की भूसी दूध में मिला दें, गर्म दूध में, और शक्कर वगैरह डाल लें, उसे मीठा कर लें तो खीर जैसी लगेगी। और एक चुटकी गोंद चिलगोज़ा इसमें डाल दें। रात के समय जब खाना वगैरह खा के सोने की तैयारी हो तब ये एक खुराक ले लिया करें। और हो सके तो उनके हस्बैंड को भी एक खुराक ये दे सकते हैं रात को। अगर उनमें भी कोई खामी होगी तो वो भी निकल जाएगी। और ये सब होने के लिए उनका ये ज़रूरी है कि उनको मेंसेस हर महीने होते रहें तो उनको बच्चा होने में आसानी मुमकिन है।
जी, आँखों में मोतिया आ रहा है बेटे के।
हाँ, एक आती है मुंडी बूटी। मुंडी बूटी गोल गोल होती है, बॉल बॉल ज़रा ज़रा सी मुंडी बूटी नाम से मिलती है मार्केट में, वो ले लीजिए। और ये चार मुंडी बूटी एक गिलास पानी में उबालें और इतना उबालें कि वो पानी आधा जल जाए तो फिर उसे छान के आप दूसरे गिलास में कर लें। और इसमें एक ग्राम gondmoringa सफ़ेद, असली वाला, सफ़ेद वाला, लाल पीला कुछ मत लेना, gondmoringa सफ़ेद मिलाकर रोज़ाना एक बार बेटे को दिया करें तो उनको फ़ायदा मुमकिन है। अगर अभी थोड़ा सा है तो उनको फ़ायदा हो सकता है।